कभी कभी जब आप यूरिन pregnancytest करते हो तो जो कंट्रोल लाइन है वो तो आपको रेड कलर की, गुलाबी कलर की नज़र आती है, लेकिन जो टेस्ट लाइन होती है अगर आप उसको ध्यान से देखते हो तो उसमें आपको एक सफ़ेद कलर की लाइन नज़र आती है, वाइट कलर की। तो इस लाइन के आने का मतलब क्या है और ये आती क्यों है? क्या इसका मतलब प्रेगनेंसी का साइन है या फिर आपको कोई एबनॉर्मल प्रेगनेंसी तो नहीं है, जैसे एक्टोपिक प्रेगनेंसी, या फिर आपको कोई अदर प्रॉब्लम तो नहीं है, और ये लाइन आती क्यों है? इन सभी बातों को हम लोग एक एक करके इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। मैं आपका स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पर और बिना किसी देरी के आज की ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस देखिए, यूजली क्या होता है, जब आप pregnancytest करते हो तो आपको सी लाइन, टी लाइन, अगर दो लाइन शो हो जाती है तो आप प्रेग्नेंट हो, जो टेस्ट है वो पॉजिटिव होता है। और अगर आपको सिंगल लाइन दिखती है, मतलब जो सी लाइन है अगर वही दिखती है, टी लाइन नहीं दिखती, तो जो टेस्ट है वो नेगेटिव होता है, जिसका मतलब प्रेगनेंसी नहीं है। एक थर्ड कंडीशन भी होती है कि आपको कंट्रोल लाइन नज़र आ रही है जो कि रेड पिंक कलर की होती है, उसके साथ में आपको जो टी लाइन है वो हल्की गुलाबी कलर की नज़र आती है, faintline दिखती है। उसका मतलब भी मैंने आपको इस वीडियोस में अच्छे से बताया था कि इसका मतलब ये है कि जो प्रेगनेंसी हार्मोन है बीटा एच सी जी, वो आपकी यूरिन में है, जो कि कभी-कभी अर्ली प्रेगनेंसी में भी दिखाई देता है, कभी-कभी जिनकी प्रेगनेंसी ख़त्म हो जाती है उसमें भी दिखाई देता है। और जो भी सिचुएशंस थी, जो भी कंडीशन थी, वो सभी इस वीडियो में बताई थी। लेकिन अब एक और सिचुएशन आ रही है कि आपको जो टेस्ट लाइन है उसमें ध्यान से देखने में सफ़ेद लाइन, ग्रे कलर की लाइन दिखाई देती है। तो उस लाइन के आने का कारण क्या होता है, एक एक करके डिस्कस करते हैं। जो पहला कारण है वो ये कि आपने अगर एक्सपायर टेस्ट कार्ड का यूज़ किया या फिर आपने जो टेस्ट कार्ड है उसका रैपर खोला, उसको रखा और दो तीन घंटे के बाद अगर आप टेस्ट कर रहे हो तो आपको वाइट कलर की लाइन नज़र आ सकती है। हमेशा कोशिश करें कि जो pregnancytest कार्ड हो उसकी डेट ऑफ एक्सपायरी को चेक कर लें, वैलिडेट होना चाहिए। नंबर टू, जो आप टेस्ट करोगे उसका रैपर इमीडिएटली खोलें जब आपको pregnancytest करना हो, ठीक है, तो ऐसी कंडीशन नहीं होगी। नंबर टू, जो यूरिन सैंपल आप यूज़ करोगे वो फ्रेश होना चाहिए, ऐसा ना हो कि आप चौबीस घंटे बारह घंटे के बाद का यूरिन सैंपल यूज़ कर रहे हो, ठीक है। नंबर तीन, कभी-कभी लोग क्या करते हैं कि भाई pregnancytest किया, सुबह कर रहे हैं तो शाम को देखेंगे या फिर रात को कर रहे हैं तो सुबह देखेंगे। तो मैं आपको बता दूं कि जो pregnancytest कार्ड है उसमें जो टेस्ट रिजल्ट है वो पाँच मिनट तक ही वैलिड होता है। और मेरे एक्सपीरियंस के थ्रू अगर मैं आपको बोलूं तो तीन मिनट के अंदर अंदर आपको जो भी टेस्ट रिजल्ट मिल जाए वो वैलिड होता है, ठीक है। अगर पाँच मिनट के बाद आप, अ, pregnancytest कार्ड को देख रहे हो तो आपको उसमें Evaporated line दिख सकती है। मतलब क्या है कि जब आप यूरिन के ड्रॉप्स डालते हो ना pregnancytest कार्ड में, तो जो यूरिन है वो भाप बनने लग जाता है और फिर वो एक अपने लाइन पीछे छोड़ देता है जिसको Evaporated line बोलते हैं। मतलब कि एक ग्रे कलर की, वाइट कलर की लाइन आपको नज़र आती है, ठीक है।
तो जो टेस्ट रिजल्ट है वो आप कोशिश करें कि आप तीन मिनट पाँच मिनट के अंदर अंदर देख लें और उसके बाद जो टेस्ट कार्ड है उसको फेंक दें। अगला जो कारण है वो ये हो सकता है कि अगर आपने पानी बहुत ज़्यादा कम पिया है, आपकी जो बॉडी है डिहाइड्रेटेड है, या फिर आपके यूरिन में प्रोटीन है, या फिर आपको यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन है, किसी टाइप का इन्फेक्शन है, या फिर आपको वाइट डिस्चार्ज या वजाइनली किसी टाइप का इन्फेक्शन है, तो आपको ग्रे कलर की लाइन नज़र आ सकती है। इसका मतलब ये नहीं है कि आपको प्रेगनेंसी है, ठीक है। अगली जो कंडीशन है वो ये कि अगर आपने जो pregnancy test है वो पीरियड की डेट जिस टाइम एक्सपेक्टेड है, मान लीजिए कि आपको जो पीरियड्स हैं वो 25 तारीख को आने हैं और आप pregnancy test 23, 24, 25, 26 के अराउंड कर रहे हो, तो आपको ये ग्रे कलर की लाइन, वाइट कलर की लाइन नज़र आ सकती है। क्यों आ सकती है? क्योंकि जो हार्मोन्स पीरियड्स को लाने का काम करते हैं उनमें बदलाव आता है, उनमें फ्लैक्चुएशंस आता है, ठीक है। और ऐसे टाइम पर अगर आप यूरिन pregnancy test करते हो तो आपको ऐसे रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। इस वीडियो में मैंने अच्छे से बताया था कि pregnancy test कब करना चाहिए। अगली जो कंडीशन है वो ये हो सकती है कि जो लोग हार्मोनल ट्रीटमेंट ले रहे हैं या फिर जिनको हार्मोन्स की प्रॉब्लम रहती है, जैसे पीसीओडी, पीसीओएस या फिर थायराइड की जो लोग दवाइयाँ ले रहे हैं, या कोई लोग कई बारी फीमेल जो हैं प्रोटीन सप्लीमेंट्स लेते हैं, तो उनको ये लाइन नज़र आ सकती है। और वाइट कलर की लाइन शो होना या ग्रे कलर की लाइन शो होना उसका मतलब प्रेगनेंसी नहीं होता है। लेकिन अगर स्टिल आपको डाउट रहता है तो आप तीन दिन के बाद दोबारा से pregnancy test कर सकते हो। आपको हल्की गुलाबी लाइन नज़र आनी चाहिए रेड कलर की, लेकिन स्टिल अगर आपको डाउट रहता है कि भाई जो pregnancy test कार्ड है वो हमें सही रिजल्ट नहीं बता रहा, तो फिर आप एक ब्लड टेस्ट करवा लो, सीरम बीटा एचसीजी, ये भी बीटा एचसीजी का ही टेस्ट होता है जो कि आपके ब्लड सैंपल से होता है, ठीक है। जो रिपोर्ट है वो बहत्तर घंटे में आती है, उससे आपको ईजिली हंड्रेड परसेंट क्लियर हो जाएगा कि आपको प्रेगनेंसी है कि नहीं है। अगर आप ब्लड टेस्ट नहीं करवाना चाहते तो फिर आप एक अल्ट्रासाउंड करवा सकते हो, पेल्विक सोनोग्राफी, इससे भी आपको कंफर्म हो जाता है कि आपको प्रेगनेंसी है कि नहीं है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। यहाँ तक सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए stay healthy, stay fit. Thanks for watching this video.